हेलो गाइज, कैसे हैं आप? स्वागत है एक बार फिर से आज की इस नई वीडियो में। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप अपने nps को शिफ्ट कर सकते हैं। पुराने यदि आपने जॉब स्विच की है तो आप कैसे अपने DDO को चेंज कर सकते हैं, वो भी ऑनलाइन घर बैठे हुए बिना किसी की हेल्प लिए हुए। तो दोस्तों इस वीडियो में आने वाला बहुत ही मज़ा, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। चलिए करते हैं शुरू। आप यहाँ पर कोई भी ब्राउज़र में अपना NPS लॉगिन गूगल पर सर्च कीजिएगा और फर्स्ट वेबसाइट पर क्लिक कर लीजिएगा ई nps पर। इसके बाद लॉगिन विद प्रान पर क्लिक करना आपको। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सब्सक्राइबर वाले ऑप्शन में जाना है, अपना प्रान नंबर भरना है, यूज़र आईडी, पासवर्ड और जो ये कैप्चा कोड है ये फिल कर देना है। ये फिल करके आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है, आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको ऐसा पेज दिखेगा। ऐसा पेज दिखने के बाद आपको आप जाएंगे यहाँ पर जो ये ऑप्शन है फर्स्ट वाला ट्रांजैक्ट ऑनलाइन में, यहाँ पर सबसे नीचे इनिशिएट सब्सक्राइबर शिफ्टिंग है, इस पर क्लिक कीजिएगा। ये बहुत ही इजी प्रोसेस बना रखा है nps ने। और यहाँ पर इनिशिएट रिक्वेस्ट पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पर डिजिटल मोड से हम करेंगे, फिजिकल मोड नहीं करेंगे, तो डिजिटल मोड पर क्लिक कीजिएगा। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा और इसमें कुछ शर्तें दे रखी है दोस्तों। इस प्रोसेस को डिजिटल मोड से आप तभी कर पाएंगे दोस्तों जब आपके पास इसमें मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अपडेटेड होगा। मोबाइल पे लास्ट में ईमेल आईडी पे ओटीपी आएगा, उसके बिना आप इसको नहीं कर पाएंगे। सो गाइज, अब ये हमारी डिटेल्स ओपन हो चुकी है। आपको पीओ कौन सा टारगेट करना है, टारगेट डिटेल आपको गवर्नमेंट सेक्टर है तो गवर्नमेंट सेक्टर पर क्लिक कीजिए, कॉर्पोरेट है तो कॉर्पोरेट पर। यहाँ पर इनमें से आपके पास ये डिटेल्स आप अपने जो न्यू ज्वाइनिंग का ऑफिस है वहाँ से आप ले लीजिए, वो बता दें आपको कोड, DDO रजिस्ट्रेशन नंबर, उससे फिल कीजिए। इनमें से कोई भी एक होगा, आपका काम चल जाएगा। तो हमारा DDO रजिस्ट्रेशन नंबर है, हाँ, ये फिल करके हम इसको सर्च करेंगे। ये हमने फिल कर दिया और ये सर्च पर हम क्लिक कर दिया, हमारी ये डिटेल्स आ गई नई DDO की। जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है वो नई DDO का रजिस्ट्रेशन नंबर डिटेल्स हम यहाँ से अच्छे से वेरीफाई कर लेंगे। कोई ऑफिस में है आपको जानकार तो उसको आप दिखा लीजिए, ये ये डिटेल्स बता रहा है, क्या ये सही है नहीं है। तो I think DDO code से करोगे तो आपका बिल्कुल ठीक ही होगा। और ये यूनिक कोड होते हैं DDO का रजिस्ट्रेशन नंबर, इससे बिल्कुल ठीक ही काम होता है। तो आप इसको सेलेक्ट पर क्लिक करके सबमिट कर देंगे लास्ट में। अब ये सबमिट करने के बाद आपकी ये, ये पेज ओपन हो जाएगा। आपको बस स्कीम प्रेफरेंस में स्टैंडर्ड ही रखना है।
इसके बाद आपसे कुछ डिटेल्स मांगी जाएंगी। आपने नए ऑफिस को कब ज्वाइन किया है वो वो डेट डालनी है इसमें, और आपकी डेट ऑफ रिटायरमेंट क्या है। डेट ऑफ रिटायरमेंट आपकी जो भी सर्विस है, साठ साल की सर्विस है तो डेट ऑफ बर्थ में वो सिक्सटी ऐड कर दीजिएगा, और जिस मंथ में आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसी मंथ के लास्ट डे आप रिटायर हो जाएंगे, तो वो आप कैलकुलेट करके डाल लीजिएगा। कहीं पर सिक्सटी ईयर्स है सर्विस, सिक्सटी साठ साल के हो गए तब तक सर्विस कर सकते हो, कहीं पर फिफ्टी एट तक की है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको देख लीजिएगा। तो हमने यहाँ पर अपनी डेट ऑफ रिटायरमेंट भी डाल दी है। और इसके बाद एम्प्लॉयमेंट क्लास, कौन सी कैटेगरी के में आप भर्ती हुए हैं, तो A class, B class, C class या डी क्लास, जो भी ग्रुप में आप भर्ती हुए हैं आप उस पर क्लिक कर लीजिएगा। तो अपनी क्लास सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर आपके जो डिपार्टमेंट है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे हमारा एजुकेशन डिपार्टमेंट है तो डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन हमने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद जो मिनिस्ट्री है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा, और आपका जो डीडीओ ऑफिस का नाम है वो आप सिलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी आपका नाम है। इसके बाद आपका पे स्केल आएगा, पे स्केल को सिलेक्ट कर लीजिएगा। पे स्केल आपका जो भी है आप फिल करना पड़ेगा इसमें से, सॉरी सेलेक्ट नहीं। और उसके बाद एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर दीजिएगा केवाईसी के लिए और सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद आपके ऐसी डिटेल्स आ जाएंगी, इसको कंफर्म पर क्लिक कीजिएगा। डिटेल्स चेक कर लीजिएगा अच्छे से। डिटेल्स चेक करने के बाद में ही कंफर्म पर क्लिक कर कीजिएगा, कोई दिक्कत हो तो बैक चले जाइएगा। उसके बाद ओटीपी पे क्लिक कीजिएगा और प्रोसीड ओटीपी ऑथेंटिकेशन पे क्लिक कीजिएगा। इसके बाद आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा और जो आपकी ईमेल आईडी रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आप फिल कर दीजिएगा। इसमें ओटीपी फिल जो मोबाइल नंबर पर आया वो मैसेज में आया वो ओटीपी, और जो आपका ईमेल आईडी में आया है वो ओटीपी आप इसमें फिल कर लीजिएगा। ये ओटीपी मैंने फिल कर दिया और सबमिट ओटीपी, सॉरी ये कुछ गलत हो गया, इनकरेक्ट ओटीपी, कोई गलत नंबर दब गया, तो दोबारा से फिल कर लेते हैं इसको। ओटीपी फिल कर लिया। ओटीपी फिल करने के बाद सबमिट ओटीपी कर देंगे। ये सबमिट ओटीपी पे क्लिक करेंगे और ये सक्सेसफुल हो जाएगा। अब आपका, आपको और कहीं क्लिक करने की आपका ब्राउज़र रिफ्रेश होएगा। रिफ्रेश होने के बाद में आपको एक नई विंडो पर लेके जाएगा। आपको अभी इसमें कोई क्लिक नहीं करना है कहीं पर भी। मेरे यहाँ पर नेट थोड़ा सा स्लो चल रहा है आज, इसलिए ये ऐसे ही विंडो आ जाएगी। इसमें आपकी डिटेल्स आएंगी और ये बीच में फॉर्म पर क्लिक करके आप ऐसा फॉर्म अपना डाउनलोड कर लीजिएगा फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो थैंक यू, आज की वीडियो में बस इतना ही। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। Thank you.